हेलो फ्रेंड, SSE CHSL के 4 मार्च को मोर्निंग सिफ्ट के एक्जाम में ये क्वेशन पुछे गए थे अगर आपका एक्जाम आने वाले दिनों में है तो आप इन क्वेशन से रिलेटिड क्वेशन का रिविजन जरूर कर लेना तो हमारा पहला क्वेशन है प्रेस की समतरता सवीधान के किस अनुछेद में वर्नित है तो अंसर आएगा अनुछेद 19 में क्वेशन नम्बर 2 है 2011 की जनगर्ना के नुसार भारत की सबसे अधिक जनसंख्या वाले सहर कौन से है तो अंसर आएगा मॉंबई और दिली क्वेशन नम्बर 3 नीमन में से रांची किस राज्य की राज़दानी है अंसर आएगा जारखंड क्वेशन नम्बर 4 है किस गुप्ट सासक ने माराजा धिराज की उपादी धारण की अंसर आएगा चंदरगुप्ट परथम ने क्वेशन नम्बर 5 कलिंग युद कब हुआ था अंसर है 261 BC में क्वेशन नम्बर 6 जैन धरम के परथम तिर्थकर कौन थे अंसर है रिसव देव क्वेशन नम्बर 7 दक्षिन अमेरिका में घास के मैदानों को क्या कहते हैं अंसर है पंपास क्वेशन नम्बर 8 चंदावर की लड़ाई में मुहमद गोरी ने किसे हराया था अंसर है जैचंद को क्वेशन नम्बर 9 जहाँ पुर्वी घाट और पस्टमी घाट मिलते हैं वहाँ नीमन में से कौन सी पाड़िया स्तित है अंसर है नील गिरी की पाड़िया क्वेशन नम्बर 10 द्रोनाचारिय प्रुषकार कब दिया जाता है अंसर है 29 अगस्त को क्वेशन नम्बर 11 डाची गमराष्टे उज्यान कहां स्तित है अंसर है जम्मू कस्मीर में क्वेशन नम्बर 12 इंदरावती टाइगर पार्क कहां स्तित है Q13. अकबर के दर्बार में पहला अंग्रेज अधिकारी कौन आया था? Q14. SMTP की फॉल फॉर्म क्या है? Q15. विटामिन A की कमी से कौन सा रोग होता है? Q16. एड्स डे कम मनाया जाता है? Q17. कत्थ कली किस राज्य से समंदीत है? Q17. तो फ्रेंड अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं क्योंकि इसकी नेक्स्ट सिफ्ट के क्वेशन भी मैं जल्दी लेके आने वाला हूँ